हाँ तो वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द में पार्ट वन और पार्ट टू ज़बरदस्त तरीके से अपने पढ़ लिए थे। ये अपना पार्ट थ्री है, सुपर डुपर है। ये पढ़ने के बाद में वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द, शब्द शुद्धि से काफ़ी हेल्प हो जाएगी आपके। विलोम शब्द भी काफ़ी निकल के आ रहे हैं। बहुत बड़ा टॉपिक है ये, अपना कंप्लीट हो जाएगा। और जहाँ तक है तीन चार प्रश्न आने के चांस है, अगर इतना आ जाते हैं तो बारह से पंद्रह नंबर आपको दिला देंगे ये सेशन, तीन लगातार सेशन सुपर डुपर है। इनकी अहमियत कब पता चलेगी? जिस दिन एग्जामिनेशन हॉल में बैठोगे और यहाँ से क्वेश्चन देखोगे कि वाओ, क्योंकि ये वो कन्फ्यूज़न वाले जोड़े हैं, वो कंफ्यूज पेयर हैं जिनमें प्रश्न आता ही आता है और घूमते ही घूमते हो। सारे दिन भर आप मोबाइल देखते रहते हो, लाइव टेस्ट के चक्कर में ये ले लो, आई जैसे मॉडल पेपर वगैरह करो, लेकिन याद भी तो करो। वहाँ तो आपको एक क्वेश्चन मिलता होगा, मैंने आपको यहाँ पर तीन सौ सौ प्लस दे दिए हैं शब्द, इनको याद भी करना है, फिर टेस्ट देने हैं, ठीक है ना। ये ध्यान रखना, सिर्फ टेस्ट देने से सिलेक्शन नहीं होगा, इसका ज़रूर ध्यान रखें। आज है अधिक बोलने वाला क्या कहलाता है? वाचाल। कम बोलने वाला मितभाषी, कहता नहीं कम बोलता है, मितभाषी है। ये मित से एक चीज और ध्यान रखना, ये दोनों भी ऐसा ही बन जाएगा, इन्हीं से लगभग मैच खाता ही है। कम खर्च करने वाले जिसको अपन कंजूस बोलते हैं, उसे बोला जाता है मितव्ययी। मित का मतलब कम है। एक ट्रिक बन गई कि मित आपको जब भी दिख जाए तो इसका मतलब क्या है? कम है। इसको मत भूल जाना आप। मित का मतलब कम है, विशेष तौर पे ध्यान देना, और कोई दिक्कत नहीं है। जैसे कम बोलने वाला मितभाषी होता है, वैसे कम खर्च करना मितव्ययी होता है, ठीक है। अधिक बोलने वाला वाचाल है। जो मीठी वाणी बोलने वाला, जो बहुत मीठा बोलता है, मृदुभाषी, ठीक है, क्या कहलाता है? मृदुभाषी। जो कड़वा बोलता है, कैसे कड़वा कैसे कटु, है ना, जो कड़वा बोलता है वो कटुभाषी होता है। बोलने में चतुर, कहता नहीं बड़ा चतुर है बोलने में, वाकपटु, वो क्या कहलाता है? वाकपटु। और अधिक खर्च करने वाला अपव्ययी होता है, ज़्यादा खर्च भी नहीं करना चाहिए आवश्यकता से अधिक, और कम भी नहीं करना चाहिए, मितव्ययी होता है। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। हो गया वो सात का जोड़ा, कितने का जोड़ा था वो? सात का जोड़ा था। ऐसे ही कुछ शब्द और हैं। वह व्यक्ति जिसका ज्ञान सिर्फ अपने तक ही सीमित हो, कहते हैं ना कूप, कूप मंडूक है, ये कूप मंडूक है, मतलब अपने तक सीमित रखता है, उसे पूरा दुनियादारी का पता नहीं है, कहीं और बिखेरता भी नहीं है इसको। तो वह वह व्यक्ति जिसका ज्ञान अपने तक ही सीमित हो वो कूप मंडूक होता है। और जिसका मन कहीं और लगा हुआ हो, ठीक है, जिसका मन कहीं अन्यत्र लगा हुआ हो, वो अन्य मनस्क कहलाता है। शीघ्र प्रसन्न होने वाला, जैसे भगवान शिव कहते हैं ना, भोले शिव शंकर है, वो जल्दी राजी हो जाते हैं, खुश हो जाते हैं, वैसे शीघ्र प्रसन्न होने वाला आशुतोष होता है, बड़ा जल्दी राजी होता है, ठीक है। आशुतोष जैसे छोटा बच्चा होता है वो जल्दी राजी होता है, जल्दी प्रसन्न होता है, वैसे ही।
जो दूर की बात सोचता हो, दूरदर्शी, जो दूर की बात सोचता हो दूरदर्शी होता है। वह जो सबके मन की बात जानता हो, कहते हैं ना तू यार हर किसी की बात जान लेता है, मेरे मन के अंतर्यामी है क्या, मतलब वो अंतर्यामी कहलाता है। ध्यान या विचार करने वाला, ध्यान में भी ध्यान आ रहा है तो ध्याता, ठीक है ना, तो ध्यान या विचार करने वाला क्या कहलाता है, ध्याता। जिसके हृदय या मन में चोट पहुंची हो, मर्माहत। जिसके हृदय या मन में चोट पहुंची हो वो मर्म कहते हैं, मेरे मर्म, मर्म चोट पहुंची, मर्म होती है, चोट का मतलब मर्म होता है, तो मर्माहत। मन में होने वाला या स्वाभाविक, स्वाभाविक ज्ञान, वो अंतर्ज्ञान होता है, जो मन में होता है, मन में, मन में होने वाला ज्ञान या स्वाभाविक ज्ञान, वो अंतर्ज्ञान होता है। और जो विषय का सूक्ष्मता से विश्लेषण करता हो वो फिलोसोफर होता है, दार्शनिक होता है, जो एक एक पहलू को टच करता है, ठीक है ना। क्योंकि ऐसा तो कुछ है नहीं कि भाई ये कर दो वही, हर पहलू को टच करते हुए चलना पड़ता है, एक एक पहलू को सूक्ष्मता से उसका विश्लेषण करने वाला दार्शनिक होता है। ये नौ का जोड़ा पढ़ लिया, सात का जोड़ा कंप्लीट, नौ का जोड़ा कंप्लीट, चार चार के दो जोड़े कंप्लीट। आओ इधर, ये होता है अंगूठा। अंगूठे को क्या बोलते हैं, अंगुष्ठ। तो अंगुष्ठ, अंगुष्ठा या अंगुष्ठ एक ही बात है, अंगुष्ठ। और ये होगी मध्यमा। अंगुष्ठ और मध्यमा के बीच की अंगुली क्या कहलाती है, तर्जनी, है ना। ये जिससे वोट दिया, अभी वोट का साइन भी लगा हुआ है, तो ये जो है तर्जनी है, मतलब इसके मध्यमा के अंगूठे के बीच की जो उंगली है वो तर्जनी कहलाती है। सबसे छोटी उंगली ये चिट, चिटली है ना, कनिष्ठा क्या कहलाती है, कनिष्ठा कहलाती है। ये तर्जनी, वो कभी कभी कनिष्ठ भी लिखा जाता है, वो भी सही है। फिर है कनिष्ठा और मध्यमा, कनिष्ठा और मध्यमा रिंग फिंगर जिसमें बेटी या रिंग पहनाई जाती है, ठीक है, वो उसको बोलते हैं अनामिका। उसे क्या बोलेंगे, अनामिका। अब ये अनामिका और ये तर्जनी, इन दोनों के बीच वाली मध्यमा, तो बिल्कुल अनामिका और तर्जनी के बीच की मध्यमा होती है। ये चारों अंगुलियों से संबंधित फिंगर से रिलेटेड है, जो प्रश्न आता ही आता है। ऐसे ही चार का जोड़ा और है आग को लेके, फायर, आग। आग भी कैसी, समुद्र से संबंधित आग या अनल, पेड़ से संबंधित आग या अनल, जंगल से संबंधित आग या अनल, और पूरे विश्व में व्याप्त आग या अनल, एक ही बात है। आग बोल दो चाहे अनल बोल दो, पर्यायवाची शब्द ही है। तो समुद्र से संबंधित आग, पेड़ से संबंधित आग, जंगल से संबंधित आग, पूरे विश्व में व्याप्त आग क्या क्या कहलाती है? समुद्र वाली कहलाती है वाडवा नल या वाडवा अग्नि। मैंने कहा ना यहां पर अनल है, नल, इसलिए वाडवा नल या वाडवा अग्नि। वैसे पेट में जठर रस पाया जाता है, ठीक है ना, पाचन शक्ति के लिए, तो जठरा नल या जठरा अग्नि पेट वाली ध्यान रखना वेरी इंपॉर्टेंट है। जंगल में क्या पता है आपको, पता है जंगल होता है, जंगल में जड़ी बूटियां होती है और जड़ी बूटियों से क्या बनाई जाती है, दवाइयां, मतलब दावा नल या दावा अग्नि जंगल वाली होती है। और पूरे विश्व, विश्व से हो गया वैश्वा, तो विश्व से वैश्वानल। तो मुझे बताओ इन तीन में तो ट्रिक बैठ गई, पीछे जो बचा वैसे याद हो जाएगा। ये आग वाली भी ध्यान रखना, इनमें सब में गट्स है। याद करने का तरीका कैसा लगा जरूर कमेंट करना, क्योंकि याद आपको कराने की थंबनेल में लिखा हुआ है कि याद कराने की गारंटी, और गारंटी है, बिल्कुल गारंटी है। इसको आपको हाथों हाथ याद भी करवाया जाएगा। ध्यान से सुनना है बस कि मैं आपको याद कैसे करवा रहा हूं। वो कितने का जोड़ा, चार चार के दो जोड़े हो गए, ठीक है। अब देखते हैं दस का जोड़ा क्या है। जिसे लांगना बहुत कठिन, लांगने का मतलब जैसे यहां से उधर जाना हो, बीच में कोई चीज उसको लांगना, जंप करना हो, तो जिसे लांगना बहुत कठिन हो दुर्लभ्य होता है। वो क्या कहलाता है, दुर्लभ्य, जिसे हम लांग ही नहीं सकते, बड़ा मुश्किल, दुर्लभ्य। जिसे प्रसन्न करना, जिसे राजी करना बड़ा कठिन हो, राजी करना कठिन हो, दुराध्य, दुराध्य, ठीक है ना, बिल्कुल। जिसको जीतना कठिन हो वो होता है दुर्जय, एक तो जय होता है उसका दुर्जय हो जाएगा। जिसे करना कठिन हो, भाई कोई काम ऐसा है जिसको अपन बहुत मुश्किल से कर पाएंगे, बहुत मुश्किल करना बहुत कठिन हो, दुष्कर, कर मतलब काम होता है। जहां जाना मुश्किल हो, जहां जाना कठिन हो, दुर्गम, बहुत मुश्किल है कि वहां पहुंचना बहुत ज्यादा कठिन है, तो जहां जाना कठिन दुर्गम हो जाएगा। कहते हैं ना बड़ी दुर्लभ चीज है ये, खत्म होने की कगार पर है, तो जिसे प्राप्त करना मुश्किल हो या कठिन हो दुर्लभ कहलाता है। जिसे पाना कठिन हो, बहुत मुश्किल से मिलेगा, दुष्प्राप्य, ठीक है ना, उसको दुष्प्राप्य कहते हैं। जिसे पार करना, इस तरफ से उस ओर से उस ओर, जिसे पार करना कठिन दुस्तर कहलाता है। और जो कठिनता से भेदा जा सके वो दुर्भेद्य है ना, जिसको भेदना बहुत कठिन हो, ऐसा मान लो दुर्भेद्य। दुर का मतलब नेगेटिव, मना करना होता है एक तरीके से। जिसे दबाना कठिन हो वो दुर्दम या दुर्दांत, ये काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार आया हुआ एग्जाम में, जिसे दबाना कठिन हो दुर्दम या दुर्दांत। ये दस का जोड़ा है, बहुत ज्यादा शानदार, सुपर डुपर। जिसको दस नहीं बारह का जोड़ा है, सॉरी दो और है। जिसको पकड़ने में कठिनाई हो, दुर्विग्रह या दुर, ये है, है और है के बाद मैं है ये, ठीक है ना, तो दुर्गाम में, ठीक है ना, जो ध्यान रखना, दुर्गाम, दुर्गाम, तो दुर्विग्रह या दुर्गाम है के बाद में मैं है, जैसे ब्राह्मण में आता है ना वो वाला है ये। तो जिसको पकड़ने में कठिनाई हो दुर्विग्रह या दुर्गा, दुर्गाम है।
जो कठिनाई से पचे या जो देर से पचे, ऐसा कोई खाना डाइजेशन बड़े लंबे टाइम बाद में हो, वो गरिष्ठ होता है, गरिष्ठ। ठीक है, जबरदस्त बारह का जोड़ा हो गया। मतलब कितने कितने के जोड़े हुए, ये जोड़े जरूर ये ध्यान रखना अपन, है ना। कहां से शुरू किया था, तो अपन ने शुरू किया था यहां से, यहां से किया था सात का जोड़ा, फिर नौ का जोड़ा, फिर चार चार के दो जोड़े, ये बारह का जोड़ा, और अब देख रहे हैं स्त्री से संबंधित, मतलब जिसमें लगभग स्त्री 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 लिखा हुआ रहेगा कि वह स्त्री जिसका पति जीवित हो, ठीक है, उस स्त्री को बोला जाता है सधवा, और जिसका पति मर चुका हो, ठीक है, वो होती है विधवा। तो दोनों का जोड़ा है एक साथ याद हो जाएगा, सधवा और विधवा। वह स्त्री जिसे पति ने छोड़ दिया हो, परित्यक्ता, परित्यक्ता, ऐसा मान लो कि पति त्यक्ता, पति ने त्याग दिया, ऐसा मान लीजिए, थोड़ा याद करना है, परित्यक्ता। वह स्त्री जिसके संतान ना हो या फिर संतान उत्पन्न करने में वह असमर्थ हो, वो बांझ या बांझ के बाद में बंध्या ज्यादा आता है आजकल, तो ध्यान रखिए बंध्या भी याद रखना है। बांझ तो आपने खैर सुन भी रखा है, लेकिन बंध्या। वह स्त्री जिसका मासिक रक्तस्राव हुआ हो, है ना, जो गर्ल्स में होता है, तो मासिक रक्तस्राव हुआ हो वो रजस्वला कहलाती। साइंस वर्ड है, साइंस में कहते हैं ना कि रजोवर्ती प्रारंभ हो गई लड़की में, मतलब वो है, तो मासिक रक्तस्राव हुआ हो वो रजस्वला कहलाता है। फिर है वह स्त्री जिसके पति ने दूसरी शादी कर ली हो, वो अध्युड्डा कहलाती, अध्युड्डा, ठीक है ना, मतलब अब उसके पति कहीं किसी और से शादी का अध्युड्डा हो गया हो, ठीक है। अविवाहित स्त्री अनुडा है, जिसकी शादी नहीं हुई हो वो अनुडा होती है। जिस, जिसकी शादी हो रखी है बट पति का प्यार या स्नेह नहीं मिला, मतलब पति के स्नेह या प्यार से रहित स्त्री दुर्भगा होती है। दुर्भगा मतलब दुर्भाग्य है उसका कि उसको पति उससे प्यार नहीं करता, स्नेह नहीं करता, दुर्भाग्य है, उसका भाग्य अच्छा नहीं है। इच्छा अनुसार पति का वर्ण करने वाली इच्छी, कहते हैं ना स्त्री स्वयंवर रच लिया भाई, खुद की पसंद का लड़के से शादी हो जाना, इच्छा अनुसार पति का वर्ण करने वाली स्त्री स्वयंवरा, स्वयंवरा मतलब स्वयं का वर, स्वयंवर क्या था उसने खुद ने वर चुना। जो स्त्री सूर्य भी नहीं देख पाती, दिन भर काम करती है बेचारी, सूर्य भी नहीं देख पाती, वो असूर्य पश्या। वैसे भी सूर्य लिखा हुआ है तो समझ जाओगे सूर्य से सूर्य है। केवल अपने पति से अनुराग करने वाली स्त्री पतिव्रता कहलाती है, जो सिर्फ और सिर्फ अपने पति से हर चीज का मतलब रखती है। पर पुरुष से प्रेम करने वाली स्त्री वो कहलाती है परकिया, ठीक है ना, बिल्कुल परकिया।
जो अपनी पत्नी के साथ रहे या पत्नी के साथ हो, सपत्नीक, ठीक है। और वह स्त्री जो वेदों का ज्ञान रखती हो वो विदुषी कहलाती है। तो ये थे सेशन आपके तीन जबरदस्त सुपर डुपर। कैसे लगे जरूर कमेंट करना। बहुत ज़्यादा मेहनत की गई है, आपने खुद ने फील किया होगा इस चीज़ को। टोटल पाँच, थोड़े तीन पार्ट हो गए हैं, ये चौदह ये हो गए, बारह ये हो गए, इसके बाद में चार चार आठ ये हो गए, नौ ये हो गए, सात ये हो गए। ये जितने भी वर्ड हो रहे हैं मेरे हिसाब से फिफ्टी फिफ्टी के जोड़े होंगे, डेढ़ सौ की ये चीज़ें बनी होगी। वन फिफ्टी के समथिंग आपने वन फिफ्टी प्लस या फिर वन सिक्सटी होंगे नंबरिंग खैर आपने की होगी। जो भी किया हुआ अगर इन वर्ड्स को ढंग से पढ़ लिया तो वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द टॉपिक तो कंप्लीट है ही है, इसके साथ में आपके शब्द शुद्धि वाला टॉपिक भी बहुत ज़्यादा आप खुद नोटिस करेंगे कि शब्द शुद्धि भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा यहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं। एज इट इज जैसे वर्ड है तो शब्द शुद्धि में भी काम है आ रहे हैं। और इंग्लिश वाले वन वर्ड भी आपको सारे पढ़ना है, वो वेरी सिलेक्टेड है, वहाँ से स्पेलिंग एरर ठीक हो रही है आपकी, वकेब ठीक हो रही है आपकी, वन वर्ड तो खैर हो ही हो रहे हैं, इसके अलावा और भी तरह तरह का यूज है उन वर्ड्स का, इसलिए मैं इन पर जोर दे के आपको स्पेसिफिक अलग अलग क्लासेस रखी है, ठीक है। तो ये चीज़ है, बाकी और आपको बताना ज़रूर है किस पर और ज़्यादा क्लास ली जाए। राजस्थान ज्योग्राफी की उनकी सबकी मेरी तबीयत के बीच में थोड़ी सी डाउन हो गई थी, पता नहीं ऐसी हो जाता है, बट अब ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, चिंता नहीं करें। अब सुपर डुपर क्लासेज आएगी ज़बरदस्त तरीके से, महीने भर का टाइम है, खींच देंगे पूरा, ठीक है, ये बात है। बाकी फॉर्म अच्छे खासे भरे जा रहे हैं भाई आपके, सात लाख प्लस फॉर्म है, ढंग से पढ़ो, बहुत ज़्यादा मेहनत करनी है। मिलते हैं फिर एक नए सेशन के साथ में, ठीक है, ओके।